आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ यह हमारा गिवन फंक्षन यह है तो हमारा गिवन फंक्षन यह है तो हमें पता है कि साइन और कॉस एवरिवेर कंटिनूस और डिफ्रेंशिबल होते हैं तो यहां से में लिखेंगे खीचे, फ्रेंशिबला रिफ, लिखेंगे दिए, भाप वादयर दोषाओ, अ ए, छिए, लिए, लिए, अ, जिए, अ, ए, विए, आ, ए, वी, जा, बाव ऑने दिए, विए, वी, उए, तोश्विए, वी, लिए, वी, दोच रे, वी, ली, तो इा, भी, लिए, बाई, यह हमें पता है कि कोई भी टिग्नोमेट्रिक फंक्षन हो, साइन, कॉस, का, टैन का कोई भी फंक्षन हो, वो everywhere differentiable और continuous होते हैं, तो अगर everywhere differentiable और continuous है, तो close interval 0 to 2 pi पे भी continuous होंगे, So, the function, तो हम रिकेंगे, So, the function f of x is continuous in close interval 0 to 2 pi और second क्या होगा अपना, function f of x, function f of x is differentiable, function f of x is differentiable in open interval 0 to 2 pi, ठीक है, function जो होगा, अपना f of x continuous होगा, close interval 0 to 2 pi पे, differentiable होगा, open interval 0 to 2 pi पे, third point ना क्या होगा, f of a is equals to f of b, that means, अगर हम f of 0 निकालें, तो ये value क्या जाएगी, sin 0 plus 0, तो sin 0 plus cos 0, sin 0 की value 0, cos 0 की 1, तो ये तो 1 आ गई, इसी तरह f of 2 pi की बात करें, तो ये हो जाएगा sin 2 pi plus cos 2 pi, sin 2 pi is 0, cos 2 pi is 1, तो ये भी 1 आ गया, तो ये हैंसे third condition भी satisfy हो रही है, कि f of 0 is equal to 2 pi, यानि f of a is equals to f of b, अब last condition क्या है, कि then there exists at least, 1 c belongs to open interval 0 to 2 pi, such that f dash c is equals to 0, right, तो ये हैंसे f dash c को 0 की equal put करने के लिए, हमें क्या चाहिए होगा, f dash x निकालना पड़ेगा, तो ये हैंसे अगर हम f dash x की बात करते हैं, तो sin x का differentiation क्या होता है, cos x और cos x का minus sin x, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, f dash c को 0 के equal put करना है, तो येहांसे ये हो जाएगा, cos c minus sin c is equals to 0, right, तो ये हो जाएगा, sin c is equals to cos c, right, यहांसे ये क्या हो जाएगा, sin c upon cos c, ठीक है, sin c upon cos c is equals to 1, तो sin upon cos क्या होता है, tan होता है, right, तो ये हो जाएगा, tan c is equals to 1, तो tan 1 कब होता है, अगर हम, क्योंकि हमारा x देखो, कहां से कहां तक बिलॉग कर रहा है, 0 से 2 pi पे बिलॉग कर रहा है, तो tan 1 किस पे होता है, pi by 4 पे 1 होता है, और tan 5 pi by 4 पे 1 होता है, तो c की value क्या आजाएगी, pi by 4, 5, 5 by 4, right, क्योंकि n pi यहां से, हम क्या लिख सक्वें, general solution हो जाएगा, c is equals to, c is equals to, n pi plus pi by 4, n को 0 रखेंगे, तो pi by 4, n को 1 रखेंगे, तो pi plus pi by 4 is 5 pi by 4, और 2 रखेंगे, तो 2 pi से exceed कर जाएगा, because x हमारा, close interval 0 to 2 pi ही है, तो 2 pi से exceed नहीं करना है, तो c की दो value आ रही है, जो की belong कर रही है, open interval 0 से 2 pi में, right, 0 से 2 pi में belong कर रही है, तो यहां से हम एक condition भी satisfy हो गया, कि at least 1c belongs to 0 to 2 pi, तो सारे condition satisfy हो जाएंगे, तो हमारा Rawls Theorem क्या हो जाएगा, verified हो जाएगा, तो यहां से हम लिखेंगे, hence Rawls Theorem, hence Rawls Theorem, verified, तो Rawls Theorem क्या होगी, verified करेगी, इस equation के लिए, ठीक है, थैंक यू.